लता मंगेशकर के निधन के बाद मनोरंजन जगत से एक और बुरी खबर है। महाभारत सीरियल में भीम का रोल निभाने वाले प्रवीण कुमार का चौहत्तर साल की उम्र में निधन हो गया। वे लंबे समय से बीमारी और आर्थिक तंगी से जूझ रहे थे। अपनी कद काठी और मजबूत शरीर के दम पर उन्होंने एक खिलाड़ी के रूप में करियर की शुरुआत की थी। फिर हिंदी फिल्मों का रुख किया, कई फिल्मों में विलेन का रोल किया, लेकिन ख्याति मिली महाभारत से, जिसमें भीम का रोल निभाया था। बहुत कम लोगों को पता है कि प्रवीण कुमार ने अपने एक्टिंग करियर में अमिताभ बच्चन और जितेंद्र जैसे सुपरस्टार्स के साथ काम भी किया। प्रवीण कुमार की पहली फिल्म 1981 में बनी रक्षा थी। इसी साल उनकी दूसरी फिल्म मेरी आवाज़ सुनो भी आई। इन दोनों ही फिल्मों में उनके साथ जितेंद्र थे। वे अमिताभ बच्चन की सुपरहिट फिल्म शहंशाह में भी काम कर चुके हैं। प्रवीण ने चाचा चौधरी सीरियल में साबू का रोल भी निभाया था। अभिनय के पेशे में कदम रखने से पहले Praveen Kumar discus throw athlete थे। वे चार बार के एशियाई खेलों में पदक विजेता, दो स्वर्ण, एक रजत और एक कांस्य। उन्होंने दो ओलंपिक खेलों, उन्नीस सौ अड़सठ मैक्सिको खेलों और उन्नीस सौ बहत्तर म्यूनिख खेलों में भी भारत का प्रतिनिधित्व किया। वे अर्जुन अवार्डी भी हैं। खेल के कारण ही प्रवीण को सीमा सुरक्षा बल में डिप्टी कमांडेंट की नौकरी मिली थी। ट्रैक और फील्ड स्पोर्ट्स में सफल करियर बनाने के बाद प्रवीण कुमार ने 70 के दशक के अंत में शोबीज में अपना करियर शुरू किया। एक साक्षात्कार में प्रवीण कुमार ने अपनी पहली बॉलीवुड फिल्म साइन करने को याद किया था, जब वे एक टूर्नामेंट के लिए कश्मीर में थे। करिश्मा, कुदरत का युद्ध, जबरदस्त सिंहासन, खुदगर्ज, लोहा, मोहब्बत के दुश्मन, इलाका जैसी उन्होंने कई फिल्में की। ऐसे में दोस्तों, उनके निधन पर हमारी ओर से गहरी संवेदनाएं और भगवान उनकी आत्मा को शांति प्रदान करे, ऐसी हम कामना करते हैं। आप भी कमेंट बॉक्स में उनकी आत्मा की शांति की कामना जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।